नमस्कार दोस्तों, अगर पहली बार आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन दबाएं। यहाँ पे आप देख रहे हैं झटका, पच्चीस हजार अस्थायी कर्मचारियों के रेगुलाइजेशन आदेश खारिज। सिंगल बेंच ने दिए थे रेगुलर करने के आदेश, हरियाणा सरकार ने आदेश को डिवीजन बेंच में दी थी चुनौती। यहाँ पे आप देख रहे हैं करीब पच्चीस हजार अस्थायी कर्मियों को डिवीजन बेंच ने बड़ा झटका दिया है। बेंच के विभिन्न बोर्ड, कॉरपोरेशन और विश्वविद्यालयों में काम कर रहे कर्मचारियों को रेगुलर करने के सिंगल बेंच के आदेश को खारिज कर दिया है। साथ ही इन सभी मामलों पर सिंगल बेंच ने को दोबारा सुनवाई करने के आदेश दिए हैं। चीफ जस्टिस को जस्टिस की खंडपीठ ने सरकार की अपील पर फैसला सुनाते हुए कहा है कि सिंगल बेंच ने अलग अलग याचिकाएं, जिसमें याचिकाओं याचिकाकर्ताओं ने रेगुलर होने की मांग की थी, एक साथ ही निपटारा कर दिया, जबकि ये सभी मामले एक दूसरे से अलग थे। चाहे प्रत्येक याचिकाकर्ता रेगुलर होने की मांग कर रहा था, लेकिन सभी में तथ्य अलग थे। किसी मामले में याचिकाकर्ताओं ने बैक डेट से रेगुलर होने की मांग की थी तो किसी ने आउटसोर्स कर्मी शामिल थे। सिंगल बेंच ने पॉलिसी के प्रावधानों के तहत याचिकाकर्ताओं की योग्यता और अन्य शैक्षणिक योग्यता पर गौर किए बिना ही सभी मामलों में एक ही आदेश जारी कर दिया। ऐसे में सिंगल बेंच का यह फैसला सही नहीं है। अब चीफ जस्टिस की खंडपीठ ने ये सभी केस वापस सिंगल बेंच के समक्ष भेजते हुए निर्देश दिए हैं कि वे इन सभी चौवन याचिकाओं पर दोबारा सुनवाई करें और अलग अलग तथ्यों के आधार पर उन पर सुनवाई करें। एक जैसे मामलों को वह चाहे तो एक साथ सुनवाई कर सकते हैं और नए सिरे से इन सभी याचिकाओं पर सरकार से जवाब मांगा जाएगा। तो यह अमर उजाला की खबर है, आज की खबर है, बिल्कुल आप देख सकते हैं। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में शेयर करें। वीडियो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप है, उसको ज्वाइन करें ताकि वीडियो वीडियो सीधा आप तक पहुंचे। वीडियो लाइक करें। अगर आपके साथ भी कहीं कोई ना कोई शोषण हो रहा है तो कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका समय शुभ रहे।